हेलो बच्चों, आज हम लोग Malvaceae family देखने वाले हैं। Malvaceae family या फिर cotton फैमिली हम लोग इसको बोल सकते हैं। अब Malvaceae family या cotton फैमिली जो हम लोग बोल रहे हैं, तो इसके अंदर क्या-क्या आता है? तो cotton जो है, cotton का जो भी आपका फैमिली है वो इसके अंदर आ जाएगा, mallow family आ जाएगा, hibiscus का जो आप बात करते हैं, hibiscus रोजासिएंसिस बोलते हैं जिसको, वो इसमें आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग जनरल कैरेक्टर्स या जनरल फीचर्स को देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें क्या-क्या होता है जनरल फीचर्स। तो सबसे पहले अगर बात करें फ्लावर की इसकी, तो इसका जो फ्लावर है, फ्लावर आपको कैसा देखने को मिलेगा? ब्रैक्टिएट देखने को मिलेगा। अब ब्रैक्टिएट कहने का मतलब क्या हो गया? तो ब्रैक्टिएट कहने का मतलब हो गया क्या, यहाँ पे देखिएगा, मान लेते हैं यहाँ पे हम इस तरह से मान के चले हम लोग, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, ये आपका पेडंकल है, ये वाला रीजन क्या है, पेडंकल है, मेन एक्सिस है, कोई एक स्टेम है उसका मेन एक्सिस को पेडंकल बोल रहे हैं, और अंकल से यानी पेडंकल से जो निकल रहा है उसको क्या बोल रहे हैं, पेडिसिल। और इसी पेडिसिल पे आपका फ्लावर एराइज होगा। क्या बोले, इसी पेडिसिल पे आपका फ्लावर एराइज होगा, है ना। और जो फ्लावर एराइज हो रहा है उसके जो बेस है, यानी कि पेडिसिल जहां पे खत्म हो रहा है, पेडंकल के पास जो ज्वाइनिंग है, वहां से जो आपको ग्रीन टाइप का लीफ का रेमिनेंट स्ट्रक्चर निकल रहा है उसको बोलते हैं हम लोग ब्रैक्ट। और वैसे फ्लावर जिसमें ब्रैक्ट प्रेजेंट हो, हम लोग वैसे फ्लावर को ब्रैक्टिएट बोलते हैं, और जिस फ्लावर में ब्रैक्ट एब्सेंट हो उसको हम लोग ई ब्रैक्टिएट बोल सकते हैं। तो समझ में आ गया ब्रैक्टिएट और ई ब्रैक्टिएट क्या है। अब यहां पे देखिए एक और टर्म दिया गया है ब्रैक्टियोल। अब ये ब्रैक्टियोल क्या है, तो ब्रैक्टियोल के बारे में अगर हम लोग समझें तो आप क्या देखोगे, ये डायग्राम देखो आप, ये hibiscus का जो फ्लावर है उसका जो कली वाला जो टाइप है उसका ये डायग्राम है एक। तो यहां पे देखोगे जो ग्रीनिश पोर्शन दिख रहा है उसको तो आप क्या बोल दोगे कि भाई ये आपका है कैलिक्स। जो ग्रीनिश पोर्शन है इसको बोल दोगे क्या, कैलिक्स। और ये वाला जो पोर्शन है इसको बोलते हैं कैलिक्स के चूंकि ऊपर है इसलिए इसको बोलेंगे ईपी कैलिक्स। क्या बोल देंगे, ईपी कैलिक्स। या क्या बोल सकते हैं हम लोग, ईपी कैलिक्स के अलावा ब्रैक्टियोल बोल सकते हैं। क्या बोल दिए, ईपी कैलिक्स या ब्रैक्टियोल बोल सकते हैं इसको, ईपी कैलिक्स या फिर हम लोग ब्रैक्टियोल इसका नाम दे दिए। ठीक है, तो आपको समझ में क्या आया, ये फ्लावर कैसा होगा, ब्रैक्टिएट होगा, यानी कि ब्रैक्ट प्रेजेंट होगा। ब्रैक्ट जो आपका प्रेजेंट है, ब्रैक्ट कैसा जगह प्रेजेंट होगा, तो ब्रैक्ट जो है, ब्रैक्ट होता क्या है, बिग होगा, ग्रीन होगा, ग्रीन इन कलर होगा, और यहाँ पे लीव्स जो है फंक्शन जो है ब्रैक्ट के जैसा कर रहा है। मैंने ब्रैक्ट के बारे में क्या बताया, ब्रैक्ट क्या हो रहा है आपका, बड़ा है, बिग है, है ना, और ग्रीन इन कलर होता है, और लीव्स का रेमिनेंट पार्ट जो है उसको हम लोग ब्रैक्ट बोल रहे थे। जैसे ये स्ट्रक्चर में आपने देखा, जो लीफ का रेमिनेंट पार्ट है उसको हम लोग ब्रैक्ट के अंदर बोल रहे हैं, ठीक है। और ब्रैक्टियोल क्या है, ब्रैक्टियोल अगर आपसे पूछा जाए तो ब्रैक्टियोल क्या बोलेंगे कि पेडिसिल और मतलब जो हम लोग बोलेंगे फ्लावर, ये जो फ्लावर है और जो पेडंकल है उसके बीच में आपको क्या पाया जाएगा, तो ब्रैक्टियोल पाया जाएगा। यहाँ देखिए ये फ्लावर है और ये पेडंकल का एक्सिस है, और इसके बीच में क्या पाया जा रहा है आपका, ब्रैक्टियोल पाया जा रहा है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ब्रैक्टियोल पाया जा रहा है। तो ब्रैक्ट के बारे में हम लोग क्या बोल सकते हैं, bract is a reduced leaf formed at the base of क्या, पेडिसिल। पेडिसिल के बेस पे बन रहा है भाई, तो ये क्या है, पेडिसिल है, और इसके बेस पे आपका क्या बन रहा है, यहाँ पे ब्रैक्ट बन रहा है। While bracteole is a leaf like structure situated between the bract and the flower. तो ब्रैक्टियोल क्या है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, कहाँ पे आपका सिचुएटेड है, तो फ्लावर ये जो हमारा है, फ्लावर और जो ब्रैक्ट जो है यहाँ पे हमारा प्रेजेंट, उसके बीच में आपको ये कहाँ मिलेगा, ब्रैक्टियोल मिलेगा देखने को, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए। अब जो है अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो कंडीशन कैसा देखने को मिलेगा, तो कंडीशन जो है पेंटामेरस कंडीशन आपको जनरली देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं आप जब बात करोगे इसके कोरोला की, तो एक, दो, तीन, चार और ये पांच आपको देखने को मिलेगा। यानी हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे कंडीशन कैसा मिल रहा है, ये पेंटामेरस कंडीशन है। अगर हम लोग ध्यान से इस डायग्राम को देखें hibiscus का या फिर चाइना रोज का, तो यहाँ पे देखोगे कि ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे इसको मान लो ये पिस्टिल है, यानी फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का स्ट्रक्चर, और हम लोग इसमें क्या बोल सकते हैं, ये स्टिग्मा हो जाएगा, ये स्टाइल वाला पार्ट हो जाएगा और ये ओवरी वाला पार्ट हो जाएगा। अब स्टिग्मा देखोगे, स्टिग्मा आपको फ्री देखने को मिलेगा, स्टिग्मा क्या मिलेगा, फ्री देखने को मिलेगा, लेकिन ओवरी नीचे जो प्रेजेंट है वो क्या है, फ्यूज्ड है। यहाँ पे ओवरी देख लो क्या है, आपस में फ्यूज्ड है। स्टाइल भी आपको एक फ्यूज्ड स्ट्रक्चर देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे इस टाइप से इसको बोल सकते हैं आप, ठीक है। और इसमें अगर हम लोग बात करें तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, ये बाइसेक्सुअल होगा, क्योंकि एक ही फ्लावर में मेल और फीमेल दोनों पार्ट प्रेजेंट है, इसलिए इसको हम लोग बोलेंगे बाइसेक्सुअल फ्लावर। एक्टिनोमॉर्फिक बोल सकते हैं। एक्टिनोमॉर्फिक क्यों बोलेंगे, क्योंकि ये होगा रेडियल सिमेट्री। अब रेडियल सिमेट्री का कहने का मतलब हो गया क्या, कोई फ्लावर है, है ना, और उसको आप दो या दो से अधिक टाइप से दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर पा रहे हो तो उसको हम लोग बोलेंगे रेडियल सिमेट्री या फिर एक्टिनोमॉर्फिक, है ना। ये चीज हो गया। हाइपोगाइनस कंडीशन देखने को मिलेगा। हाइपोगाइनस कैसे बोल सकते हैं, जैसे ये आपका ओवरी वाला पार्ट है और ओवरी वाला जो पार्ट है वो ऊपर है और इसके नीचे से आपको क्या निकल रहा है, जो अदर फ्लोरल पार्ट है, जो कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोसियम, ये देखने को मिलेगा। इसलिए हम लोग बोलते हैं क्या कि भाई ये हाइपोगाइनस कंडीशन है। बोलेंगे क्या कि ovary superior, other floral part inferior. Hypogynous का मतलब क्या हो गया, ovary superior, other floral part inferior. अब इसको बोल रहे हैं पेंटामेरस। पेंटामेरस क्यों मिल-, बोल रहे हैं, क्योंकि जब आप यहाँ पे काउंट कर रहे थे कैलिक्स को तो ये क्या मिल रहा था आपको, पांच के नंबर में मिल रहा था। पिस्टिल को भी अगर काउंट करोगे जो कि यहाँ पे फ्री है वो भी पांच के नंबर में मिलेगा। ओवरी भी यहाँ पे जो आपको था वो भी पांच के नंबर में मिलेगा। तो इस कारण से हम लोग बोल रहे हैं कि इसके पास जो भी है वो पांच के मल्टीपल में आपको देखने को मिल रहा है, इसी कारण से पेंटामेरस कंडीशन मिल रहा है, बोल सकते हैं इसको। फ्रूट की बात करें तो यहाँ फ्रूट जो है कैप्सूल हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हम लोग बोलें ब्रैक्टियोल या फिर हम लोग बोलते हैं ईपी कैलिक्स। ब्रैक्टियोल के बारे में मैंने आपको समझाया, ब्रैक्टियोल कहाँ प्रेजेंट है, तो ब्रैक्टियोल फ्लावर और ब्रैक्ट के बीच में प्रेजेंट है। ये फ्लावर हो गया और ये ब्रैक्ट हो गया, इसी के बीच में आपका ब्रैक्टियोल प्रेजेंट है। तो ब्रैक्टियोल को हम लोग क्या बोल देंगे, ब्रैक्टियोल का अगर नंबर काउंट करें, देखिए यहाँ पे ये हमारा ब्रैक्टियोल था, इसी में नंबर काउंट करके देखते हैं, ये एक दो तीन चार पांच, एक इधर पीछे होगा छह और एक यहाँ पे सात, यानी सात नंबर में आपको दिख रहा है। hibiscus का अगर आप फ्लावर देखते हो तो वहां पे ब्रैक्टियोल सात देखने को मिलेगा। अगर ब्रैक्टियोल सात है तो क्या सातों का सातों फ्री है या फिर फ्यूज्ड है? तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये प्रॉपर जो है फ्री है, इसलिए क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पे तीन से लेकर के सात के बीच में नंबर हो सकता है और फ्री होगा या क्या होगा, फ्यूज्ड होगा, तो फ्री होगा भाई। यहाँ पे ग्रीन इन कलर होगा, ग्रीन कलर का देखने को मिलेगा। अब ये जो ब्रैक्टियोल है ये क्या है, ट्रांसफॉर्म्ड ब्रैक्टियोल बोलते हैं एक तरह से, ट्रांसफॉर्म लीफ का ट्रांसफॉर्म्ड, अ, ये एक तरह से पार्ट बोल सकते हैं इसको। और ये क्या है, सिमिलर एज ब्रैक्ट, यानी ब्रैक्ट के जैसा देखने को मिलेगा, लेकिन ये क्या होता है, फ्री होता है और तीन से सात नंबर में प्रेजेंट होता है। प्रेजेंट कहाँ होगा भाई साहब, तो ये प्रेजेंट होगा आपका पेडिसिल वाले रीजन पे। अब देखो पेडिसिल और पेडंकल के बारे में मैंने क्या बताया था, मेन एक्सिस वाला ये जो पार्ट है तो इसको हम लोग बोल दिए अंकल, अंकल बड़े होंगे, और अंकल से जो लग रहा है यानी पेडंकल से जो लग रहा है उसको हम लोग बोलेंगे पेडिसिल। ये पेडिसिल जो है कहां से लग रहा है, पेडंकल से ओरिजिनेट कर रहा है, ये ध्यान रखेंगे। एस्टिवेशन के बारे में बात की जाए तो एस्टिवेशन आपको वाल्वेट देखने को मिलेगा। वाल्वेट कैसे है वो भी मैं बताऊंगा, है ना। तो किस टाइप से अगर एस्टिवेशन की बात की जाए, है ना, तो वहां पे क्या दिखेगा, वाल्वेट देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पे ये अगर हम इन सबको देखें तो यहाँ पे हमको क्या दिख रहा है कि ये सब एक दूसरे से जस्ट टच कर रहे हैं, फ्री भी है और जस्ट टच कर रहे हैं, तो हम लोग बोलेंगे इस टाइप के एस्टिवेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, वाल्वेट बोलेंगे, जो कि आपने एनसीईआरटी में मॉर्फोलॉजी में आपने पढ़ा होगा कि वाल्वेट एस्टिवेशन किस तरह से होता है। तो अगर जस्ट टच कर रहा है तो वाल्वेट बोलेंगे, अगर ओवरलैप कर रहा है एक के ऊपर एक तो ट्विस्टेड भी हो सकता है और दूसरा भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोगों को एस्टिवेशन क्या दिखा, वाल्वेट। वाल्वेट यानी ये हो गया कुछ इस टाइप से, अगर एस्टिवेशन है तो इसको वाल्वेट बोल देंगे। यहाँ पे परसिस्टेंट कैलिक्स भी देखने को मिल सकता है। जैसे यहाँ पे अगर भिंडी का डायग्राम देखोगे तो यहाँ पे भी आपको क्या मिल रहा है, ईपी कैलिक्स देखने को मिल रहा है या ब्रैक्टियोल देखने को मिल रहा है। और भिंडी में ये वाला जो पार्ट है ना, इसी को हम लोग परसिस्टेंट कैलिक्स बोल रहे हैं। तो भिंडी को जब आप तोड़ते हो तो यहाँ से तोड़ते हो, और यहाँ से तोड़ने के बाद जब मार्केट से भिंडी लेने जाते हो तो यहाँ से टूटा रहता है भिंडी। तो ये क्या दिख रहा है आपको, परसिस्टेंट कैलिक्स को डिनोट कर रहा है। क्या कर रहा है, परसिस्टेंट कैलिक्स को डिनोट कर रहा है। अगर हम लोग बात करें भिंडी की तो एब्लूमिस्कस इसका नाम बॉटेनिकल नाम है, एब्लूमिस्कस स्क्लुएंथस भी बोला जाता है, है ना। और गॉसिपियम जो है ये cotton का बॉटेनिकल नाम है। तो ये ध्यान रखेंगे cotton का बॉटेनिकल नेम क्या है और भिंडी का बॉटेनिकल नेम क्या है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें कोरोला की, तो कोरोला क्या देखने को मिलेगा, कोरोला आपको कैसा होगा, तो कोरोला जो है आपको नॉन ग्रीन पार्ट देखने को मिलेगा। नॉन ग्रीन पार्ट जो ये वाला स्ट्रक्चर है, ये वाला जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ये क्या है आपका कोरोला है। तो यहाँ पे कोरोला कैसा दिख रहा है, नॉन ग्रीन पार्ट दिख रहा है। नॉन ग्रीन के साथ साथ हम लोग क्या बोलते हैं, ये क्या होता है, म्यूसिलेजिनस होता है। अब म्यूसिलेजिनस कहने का मतलब क्या हो गया, यानी कि थोड़ा मोड़ा म्यूसिलेज का कवरिंग होगा या कोटिंग होगा एक तरह से, जो क्या कर रहा है, इंसेक्ट को अपनी ओर खींच रहा है। और अगर मान लेते हैं कि पॉलन ग्रेन जो है, अगर जैसे ही इंसेक्ट जो है पॉलन ग्रेन को पकड़ा, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि इंसेक्ट जो है पॉलन ग्रेन को जैसे ही उसके विंग्स, उसके जो अपेंडेजेज हैं वहां से पॉलन ग्रेन जैसे ही अटैच होगा, तो ये म्यूसिलेजिनस होने के कारण से क्या हो सकता है कि उसी के पास जो है चिपक सकता है, ऐसा भी बोल सकते हैं, है ना। तो म्यूसिलेजिनस होने से क्या हो रहा है, म्यूसिलेजिनस से ये अट्रैक्टिव भी हो रहा है, अट्रैक्टिव और म्यूसिलेजिनस आपको देखने को मिलेगा। एंड्रोसियम कैसा देखने को मिलेगा, तो एंड्रोसियम या फिर स्टामिन बोलते हैं इसको, है ना। तो एंड्रोसियम या स्टामिन जो है इनफाइनाइट। अब इनफाइनाइट क्यों बोल रहे हैं, जब hibiscus का आप देखते हो तो ये वाला पोर्शन को बोलते हैं स्टामिनल ट्यूब, और यहां से जो आपका अटैच्ड है ये आपको क्या है भाई, ये आपको एंथर अटैच्ड है। ये जो येलोइश येलोइश पोर्शन दिख रहा है वो क्या है, एंथर अटैच्ड है। ये आपका क्या है, स्टिग्मा है, है ना, और ये क्या है, एंथर है। अब एंथर की बात करें तो एंथर के बारे में यहाँ पे जो एक चीज ध्यान देने की है, ये एंथर होते हैं मोनोएडल्फस, यानी किडनी शेप्ड एंथर आपको देखने को मिलेगा। अब स्टामिन का नंबर के बारे में बोले तो नंबर जो है हम इसका काउंट नहीं कर सकते हैं, इस कारण से इसको हमने क्या बोल दिया, ये इनफाइनाइट है। क्या है, इनफाइनाइट है। अगर हम लोग इसके बारे में बात करें, एंथर के बारे में और डिटेल्स बोले तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, ये मोनोएडल्फस कंडीशन है। अब मोनोएडल्फस कंडीशन कहने का मतलब क्या हो गया, फिलामेंट जो है यूनाइट कर रहा है एक साथ और एक बंडल जैसा स्ट्रक्चर बना रहा है, जो कि क्या है, ये आपको है ना स्टेमिनल ट्यूब के फॉर्म में हम लोग बोल सकते हैं कि स्टेमिनल ट्यूब के फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है। और अगर हम लोग बोलें कि इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, तो मैंने क्या बताया, ये किडनी शेप्ड स्ट्रक्चर होगा और मोनोथीकस एंथर यहाँ पे प्रेजेंट होगा। एंथर जो है मोनोथीकस होता है, डायथिकस एंथर नहीं होता है, या टेट्रास्पोरेंजिएट कंडीशन आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगा, जो जिम्नोस्पर्म में इन जनरल देखने को मिलता है। गाइनोसियम की अगर हम लोग बात करें तो गाइनोसियम जो है कैसा मिलेगा आपको, पेंटाकार्पेलरी मिलेगा। अगर भिंडी को आप देखोगे तो भिंडी में कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। ये पांच यहाँ पे सेक्शंस बने होते हैं, एक दो तीन चार पांच, तो पांच सेक्शंस बने होते हैं और उसी में जो है सीड्स प्रेजेंट होता है। तो इस कारण से हम लोग इसको क्या बोल रहे हैं, पेंटाकार्पेलरी ओवरी या फिर पॉलीकार्पेलरी ओवरी। अच्छा, मैंने क्या बोला था, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, और ओवरी क्या होता है, फ्यूज्ड होता है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, स्टिग्मा फ्री है लेकिन यहाँ पे ओवरी फ्यूज्ड है, इसलिए इस कंडीशन को क्या बोल रहे हैं, सिनकार्पस बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, सिनकार्पस कंडीशन बोल रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में जो ओवरी है वो क्या है, फ्यूज्ड है, तो सिनकार्पस बोल देंगे। Number of locules is equal to number of carpel. जितना नंबर ऑफ लोक्यूल होगा, लोक्यूल क्या है, ये लोक्यूल है एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ पे चार जो है, पांच जो है क्या है, लोक्यूल है, और उतना ही क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ कार्पेल हो जाएगा, उतना ही हम लोग बोल सकते हैं कि आपका क्या हो जाएगा, कार्पेल का नंबर हो जाएगा, है ना। ये कार्पल है और जो लोक्यूल बोल देंगे कि जो नीचे जो आपको मिलेगा ये जो है लोक्यूल हो जाएगा। ये जो है आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये क्या है, लोक्यूल है। तो number of carpel is equal to number of locule, तो नंबर ऑफ कार्पेल कितना है, one two three four and five. तो यहाँ पे नंबर ऑफ कार्पेल कितना मिल गया, तो फाइव, और नंबर ऑफ लोक्यूल कितना मिल जाएगा, नंबर ऑफ लोक्यूल भी यहाँ पे फाइव देखने को मिलेगा। पेंटा लोक्यूलर ओवरी हम लोग बोल सकते हैं या फिर मल्टी लोक्यूलर ओवरी बोल सकते हैं। प्लासेंटेशन की बात की जाए तो यहाँ पे एक्साइल प्लासेंटेशन देखने को मिलेगा, कुछ इस टाइप का प्लासेंटेशन भिंडी में आप देख सकते हो। जो सबसे बाहरी वाल है उसको हम लोग बोल रहे हैं पेरी कार्प या ओवरी की वाल बोल रहे हैं, ओवरी वाल बोल सकते हैं।
देन मैंने क्या बोला आपको, यहाँ पे लोक्यूल भी देखने को मिलेगा। जो यहाँ पे खाली स्पेस है उसको हम लोग लोक्यूल बोल रहे हैं, या फिर कैविटी या चैम्बर है जो कि ओवरी को अपने चारों ओर पेरिकार्प से सराउंड करके रखता है, उसको हम लोग लोक्यूल बोल रहे हैं। सेप्टम क्या है? सेप्टम एक तरह से आ, बोल सकते हैं कि भाई एक दीवार है जो कि सेपरेट करके रख रहा है लोक्यूल का, अलग अलग जो है एक रूम बना दे रहा है, उसको हम लोग सेप्टा बोल रहे हैं या सेप्टम बोल रहे हैं। प्लासेंटा क्या है भाई? तो प्लासेंटा हम लोग बोल देंगे कि प्लासेंटा जैसे हम लोग रिप्रोडक्शन में पढ़ते हैं, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में, या फिर हम लोग अगर चाइल्ड और मदर की बात करें तो चाइल्ड और मदर में क्या बोलते हैं कि प्लासेंटा एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि आपका क्या करता है, मदर से चाइल्ड को एक तरह से अटैच करके रखता है। अटैच किस टर्म में? तो फूड प्रोवाइड करेगा, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा, तो सारा सा, सारा का सारा कुछ जो है प्लासेंटा ही मदर से जो चाइल्ड है या जो यंग, मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि जो चाइल्ड है मदर के वॉम्ब में, उसको प्लासेंटा ही देता है। तो उसी तरह जैसे वहां पे था वह यहाँ पे भी आपको प्लासेंटा होगा, और ये क्या होगा, ये जाइलम फ्लोएम से डायरेक्टली अटैच्ड होगा, और ये जो है क्या करता है, फूड, न्यूट्रिएंट, वाटर, मिनरल सारा का सारा जो है ये प्रो, प्रोवाइड करता है किसको, इस सीड को जो भी डेवलपिंग कंडीशन में आपका अभी प्रेजेंट है। ठीक है, ओव्यूल क्या बना देगा, तो ओव्यूल जो है सीड बना देगा, ये चीज ध्यान रखेंगे। अगर हम लोग बात करें ओवरी के बारे में तो ओवरी और स्टाइल जो है ये क्या होता है, are enclose in staminal tube but remain outside. Ovary और स्टाइल जो है स्टेमिनल ट्यूब में इंक्लोज होता है लेकिन ये आउटसाइड रहता है। स्टेमिनल ट्यूब क्या था हमारा, ये वाला जो था स्टेमिनल ट्यूब है, तो ये आप ध्यान रखोगे यहाँ पे। सीड जो है कैसा होता है, नॉन एंडोस्पर्मिक होता है, एंडोस्पर्म यहाँ पे एब्सेंट होगा। फ्लोरल फॉर्मूला की बात करें तो हमने पहले सबसे पहले क्या बोला, यहाँ ब्रैक्ट प्रेजेंट होगा, और अगर हम लोग बोले तो क्या बोल रहे थे, एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होगा। हम लोग बोल रहे थे बाइसेक्सुअल है, ईपी कैलिक्स प्रेजेंट है जो कि आपका फ्री होता है, तीन से सात नंबर में हो सकता है। कैलिक्स की बात करें तो कैलिक्स जो है आपको फ्यूज्ड देखने को मिलेगा और ये पांच के नंबर में होगा। कोरोला जो है क्या है, पांच के नंबर में होगा, ये फ्री आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग एंड्रोशियम की बात करें तो एंड्रोशियम हमने क्या बोला कि ये इनफाइनाइट नंबर में होगा। गाइनोसियम की बात करें तो गाइनोसियम जो है हमने क्या बोला कि आपको पांच से लेकर के इनफाइनाइट नंबर में आपको प्रेजेंट हो सकता है, लेकिन इन जनरल जो है पांच ही आपको देखने को मिलेगा, जैसे hibiscus में आप यहाँ पे देख रहे हो, है ना। अब यहाँ पे होता क्या है, एंथर जो है आपका कैलिक्स मतलब जो कोरोला है उससे फ्यूज्ड कर जाता है। अब फ्यूज्ड कैसे करता है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, यहाँ पे जो ये स्टेमिनल ट्यूब है उसका अगर यहाँ वाला पोर्शन देखोगे तो ये आपका जो हम लोग क्या बोले कि जो पेटल है या फिर आपको बोलें कि जो कोरोला है, है ना, वो क्या कर रहा है, स्टेमिनल ट्यूब से एक तरह से फ्यूज हो रहा है। अगर आप hibiscus का या चाइना रोज का डायग्राम देखोगे या फिर फ्लावर देखोगे तो ऐसा आपको ऑब्जर्व कर सकते हो वहां पे, है ना। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस फूड की तरह यूज किया जा सकता है, फाइबर की तरह यूज किया जा सकता है, ऑयल की तरह यूज किया जा सकता है, मेडिसिन की तरह यूज किया जा सकता है और ऑर्नामेंटल्स की तरह यूज किया जा सकता है।
अगर फूड की बात करें तो ओकारा या भिंडी, ये एब्लोमिस्कस स्क्लुएंथस है, ये बॉटनिकल नेम है इसका। फाइबर की तरह बात करें तो ये एक ऐसा फैमिली है जो मेनली अपनी फाइबर के लिए जाना जाता है, और फाइबर में cotton फाइबर हो गया, जूट हो गया। जैसे ये क्या है, सरफेस फाइबर की बात करें तो obtain from the seed of Gossypium, और गॉसिपियम के सीड से आपको प्राप्त किया जाएगा क्या, सरफेस फाइबर प्राप्त किया जाएगा। फिर अगर हम लोग बोलें सॉफ्ट फाइबर की बात करें तो सॉफ्ट फाइबर में क्या हो जाएगा, पटुआ हो जाएगा, और पटसन जो है सॉफ्ट फाइबर में हो जाएगा। बास्ट फाइबर जो है पटसन हो जाता है, पटुआ जो है सॉफ्ट फाइबर हो जाएगा। पटुआ कुछ इस टाइप से आपने देखा होगा, है ना, रस्सी का टाइप का आपको देखने को मिलेगा। देन अगर हम लोग बात करें मेडिसिन की तो ये जो है यूरिना का मेडिसिन, यूरिना एक प्लांट है, उसको यूज किया जाता है, उसका रूट्स को यूज किया जाता है कहाँ, हाइड्रोफोबिया के ट्रीटमेंट के लिए। ऑर्नामेंटल्स की अगर हम लोग बात करें तो ऑर्नामेंटल्स में आपका क्या हो जाएगा, जो सजावट के रूप में यूज किया जाता है तो चाइना रोज हो जाएगा, या फिर सू फ्लावर भी इसको बोलता है, क्योंकि रेड सू के पॉलिश जो है यहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, कहाँ से, तो सू फ्लावर या चाइना रोज से। hibiscus रोजा सिएंसिस भी इसको बोलते हैं बॉटेनिकल नेम। हॉली हुक जो है एक फ्लावर होता है कुछ इस टाइप से, और ये इसको हम लोग गुल एक खेरा भी बोलते हैं, है ना। और ये यहाँ से ब्लू कलर ऑब्टेन्ड किया जाएगा, क्या किया जाएगा, ब्लू कलर ऑब्टेन किया जाएगा। अब हम लोग अगर बात करें गॉसिपियम की, तो गॉसिपियम का सीड जो है रीच होता है विटामिन ए, डी, ई और बी कॉम्प्लेक्स में। क्या बोला, विटामिन ए, डी और ई और बी कॉम्प्लेक्स में। अब देखिए Malvaceae family का आपको ट्रिक याद रखना होगा। ट्रिक में क्या हो जाएगा, एम फाइव हम लोग बोलते हैं, एम फाइव में monothecous, monoadelphous, multilocular, many stamen. और ये एम फाइव, एम क्या हो गया यहाँ पे, एम जो है Malvaceae से रिलेटेड है, तो ये चीज हम लोग ध्यान रखेंगे। एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है, पटुआ जो है वो क्या है, hibiscus का किस फॉर्म से ऑब्टेन किया जाता है, तो पटुआ जो है हम लोग क्या बोलते हैं इसका, पटुआ सेकेंडरी फ्लोएम से ऑब्टेन किया जाता है। बस इसको ध्यान रखना है और कुछ भी इसमें नहीं पढ़ना है एक्स्ट्रा। अगर हम लोग इसका फ्लोरल डायग्राम देखें तो यहाँ पे ये क्या है आपका मदर एक्सिस है, यहाँ पे ये जो पोर्शन है हम लोग इसको बोलेंगे ब्रैक्ट है, यहाँ पे हम लोग ये जो पोर्शन दिख रहा है इसको बोलेंगे ब्रैक्टियोल है, यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है इसको बोलेंगे हम लोग क्या कि आपका कैलिक्स है, ये वाला जो पोर्शन है उसको हम लोग क्या बोलेंगे कोरोला है। देन ये वाला जो पोर्शन है इसको हम लोग क्या बोलेंगे स्टेमिनल ट्यूब है, जिससे कि आपको बहुत सारा एंथर अटैच्ड है, है ना। और ये वाला पोर्शन जो है हम लोग क्या बोलेंगे कि ये जो है आपका कार्पेल है। कार्पेल में आप देख रहे हो कि यहाँ पे पांच आपको सेक्शंस दिख रहा होगा, या फिर हम लोग बोल सकते हैं पेंटालोकुलर ओवरी यहाँ प्रेजेंट है। स्टामिन के बारे में अगर बोलेंगे तो बोलेंगे कि भाई स्टामिनल ट्यूब का फॉर्मेशन कर रहा है ये वाला स्ट्रक्चर, और स्टामिनल ट्यूब जो है किससे अटैच्ड है, तो हम लोग बोलेंगे कोरोला से अटैच्ड है स्टामिनल ट्यूब। यहाँ पे देखोगे अटैचमेंट कोरोला से है, तो आप जब फ्लोरल फॉर्मूला भी लिखते हो तो इस टाइप से रिप्रेजेंट करते हो। जब हम लोग बात करें कोरोला की, तो कोरोला में आप बोलते हो कि इसका एस्टिवेशन जो है क्या हो जाएगा, तो बोलोगे ट्विस्टेड है, यहाँ एक के ऊपर एक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं ये एस्टिवेशन क्या है, ट्विस्टेड है। देन हम लोग बात करें कैलिक्स की, तो कैलिक्स जो है आपको क्या मिल रहा है, वाल्वेट एस्टिवेशन में देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? वाल्वेट एस्टिवेशन में देखने को मिलेगा। जो सबसे ऊपर है यहाँ पे आपका ब्रैक्टियोल, ब्रैक्टियोल कैसा दिखेगा? तो ब्रैक्टियोल भी आपको जो है वाल्वेट एस्टिवेशन में दिखेगा, जस्ट एक दूसरे को टच कर रहा है, या फिर आप हम लोग बोल सकते हैं कि ये आपका इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, बहुत ज्यादा एक के ऊपर एक नहीं आ रहा है, जस्ट टच कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है पूरा का पूरा यहाँ से क्वेश्चन।